Yes, fifth class, let's we start unit 5 and poem The Lazy Frog. सुस्त मेंढक या आलसी मेंढक। On a school day you are busy studying, playing and chatting with friends. School के दिनों में आप बिजी होते हो पढ़ने में, खेलने में, अपने फ्रेंड्स से बातें करने में। When you have a holiday from school what do you do? जब आपके स्कूल में हॉलीडेज होती हैं तो आप क्या करते हो? Would you behave a little like the frog in the following poem? जो नीचे पोएम आपको दी गई है, क्या आप उसके जैसा, उस मेंढक के जैसा थोड़ा सा भी बिहेव करते हो? तो अब देखते हैं हम कि मेंढक जो है वो कैसा बिहेव करता है। यहाँ पे फ्रॉग दिखाया गया, फ्रॉग की मदर है क्योंकि ये लेडी फ्रॉग है। उसके बाद ये है आपका लेज़ी फ्रॉग जो कि एक लकड़ी के लट्ठे पर लेटा हुआ है, और ये है लेडी फ्रॉग जो उसके पास से जा रही है। इस पोएम में इनके बारे में बताया गया है। एंड पोएट है एनोनिमस जिन्होंने ये पोएम लिखी है। तो आपको पोएम का नेम एंड पोएट का नेम ज़रूर पता होना चाहिए। चलिए हम पोएम शुरू करते हैं। Fred is a very little frog who lolls all day upon a log. Fred उसका नाम है। फ्रेड, फ्रेड जो है वो बहुत आलसी मेंढक है और वो सारा दिन ऐसे ही एक लकड़ी के लट्ठे पर लेटा रहता है। He always manages to shirk doing single stroke of work. वो अपने आप को ऐसा रखता है, वो जब भी काम कहीं होता है तो वो भाग लेता है, मतलब काम से जी चुराता है, वो वहाँ से चला जाता है। इवन थोड़ा सा भी एक सिंगल वर्क भी वो नहीं करता है। His poor old mother calls in vain. उसकी जो मम्मी उसे बुलाती है बट उसको बुलाना बेकार है, व्यर्थ है। कम इन एंड हेल्प, आओ और मेरी हेल्प करो। ही डजेंट बॉदर, लेकिन वो बॉदर ही नहीं करता, परवाह ही नहीं करता कि उसकी मम्मी ने उसे बुलाया है। टू मूव टू इंचेस, वो दो मूव, दो इंच भी नहीं हिलता है। Much preferring to be extremely hard of hearing, और वो ज़्यादा किस चीज़ को प्रेफर करता है कि उसने सुना ही नहीं है, वो ऐसे अनसुना कर देता है, ऐसे शो करता है जैसे कि वो बहरा हो, उसने सुना ही नहीं है। उसके बाद क्या है, he lies there in a silent heap and stay stays conveniently asleep. और वो क्या करता है, आराम से लेटा रहता है और वहाँ पर सोया रहता है बड़े आराम से। If a lady frog hops past you would think he would get up at last. क्या आप, जो वहाँ अगर उसके पास से कोई लेडी फ्रॉग जाती है, हॉप उसकी मूवमेंट होती है, जो फ्रॉग की मूवमेंट होती है, फुदकना जिसको बोलते हैं, उसके पास से गुजरती है, तो आपको क्या लगता है वो खड़ा हो जाता है, टू बो उसे रिस्पेक्ट देता है, and helps her to on her way, और उसके रास्ते में उसको हेल्प करता है, आपको ऐसा लगता है? बट नो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। I am ashamed to say, मुझे कहने में भी शर्म आती है, that when a lady frog comes by he doesn't open up one eye. लेकिन जब एक लेडी फ्रॉग उसके आसपास से, उसके पास से गुजरती है तो वो एक आंख तक नहीं खोलता, इतना आलसी है कि वो आंख खोलने में भी आलस करता है, लेटा ही रहता है। तो ये आपकी पोएम थी। अब चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, पेज नंबर 80। यहाँ पे न्यू वर्ड्स हैं। Loll means to lie around lazily, बिल्कुल सुस्ती में लेटे रहना। Log, trunk of a tree that has been cut. And shirk means to not do something you should do. Okay, जो आपको करना चाहिए आप नहीं करते उसको बोलते हैं shirk. In vain means uselessly. Prefer means like something better. And hard of hearing, deaf. Bow means to bend your head to show respect, झुक जाना, अपने सिर को झुकाना किसी की रिस्पेक्ट में। Now questions, what did the frog do all day? Frog क्या करता था? लेटा रहता था सारा दिन। तो आप क्या लिखोगे? <clears throat> The frog lolled all day upon a log. कहाँ लेटा रहता था? एक लकड़ी के ऊपर लेटा रहता था। तो beside lazy, what other words can you think of to describe the frog? Lazy तो वो था, आप उसको डिस्क्राइब करने के लिए कौन से वर्ड यूज़ करना चाहोगे? हिंट यहाँ पे दिया है, how to behave with his mother and when a lady frog walked by. Okay, तो हम इस ये हिंट दिए गए हैं कि आप इनको यूज़ कर सकते हो हिंट में। तो सबसे पहले हम बोलेंगे मैनरलेस, उसको मैनर्स नहीं थे कि बड़ों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। दूसरा था वो डिसओबीडिएंट था, अपनी मम्मी का कहना नहीं मानता था। और आइडल मीन्स ऐसे ही लेटा रहता था बिना आ, किसी चीज़ के, निकम्मा जिसको बोलते हैं। एंड शेमलेस वो इसलिए था क्योंकि जैसे लेडी फ्रॉग उसके पास से जाती थी और वो आ, उसकी रिस्पेक्ट नहीं करता था, इवन उसकी हेल्प के लिए भी नहीं बोलता था, तो इसलिए वो क्या था? Mannerless, disobedient, idle and shameless. Now complete the sentences with reference to the poem. अब यहाँ पे पोएम की रेफरेंस से हमें यहाँ पे ये सेंटेंस कंप्लीट करने हैं। When the frog's mother called him, he pretended to to be deaf. उस वो ऐसे प्रिटेंड करता जैसे वो बहरा हो। प्रिटेंड मतलब टू शो, शो करना। And when a lady frog hops by, he doesn't he doesn't even, अगर लेडी फ्रॉग पास से जाती, he doesn't even open his one eye, अपनी एक आंख तक नहीं खोलता था वो। Did you like the frog's behaviour? क्या आपको फ्रॉग का बिहेवियर अच्छा लगता है लगा? तो आप क्या लिखोगे? No, we did not like the frog's behaviour. हमें फ्रॉग का बिहेवियर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। And page number 81, refer the poem and understand. The frog love to laze and lie around all day and he didn't like to do any work at all. वो कोई भी काम करना पसंद नहीं करता था। Now make true sentences about yourself. अपनी तरफ से सही सेंटेंस बनाने, सच्चे सेंटेंस बनाने हैं। And write about the people you like, a game you play, a hobby और अ हैबिट यू हैव, जो भी आपको अच्छा लगता है। You may use the following clues. Clues आपको दिए गए, आपने ये चीज़ें इसमें सेंटेंस में आप ये यूज़ कर सकते हो। कोई गेम का नाम या फिर खेलना, कोई हॉबी, कोई हैबिट। तो यहाँ पे लिखा आई लव, आई लव, यहाँ पे लिखा हो माई पेरेंट्स, या फिर तो यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हो I love to play football मुझे फुटबॉल खेलना अच्छा लगता है। या फिर आप यहाँ सेकंड में आप क्या लिखोगे? I like I like में आप क्या लिखोगे? I like to read books I like to play football या क्रिकेट आप कुछ भी लिख सकते हो। I don't mind I don't mind doing my homework मुझे अपना काम करने में कोई uh, मतलब मैं उसको माइंड नहीं करना करता। I don't mind mind eating lots of chocolate okay आप यहाँ लिख सकते हो I don't like इसमें आप क्या लिखोगे? I don't like to go for shopping मुझे शॉपिंग में जाना अच्छा नहीं लगता। I don't like fighting मुझे लड़ाई झगड़ा अच्छा नहीं लगता। I hate किससे आप हेट करते हो? हेट मीन्स आपको उस चीज़ से नफरत है। I hate watching television I hate using mobile जो कि आजकल सब बच्चों को बहुत पसंद होता है बट आप लिख सकते हो यहाँ पे I hate bad smells उसके बाद है try and find out the same from your family members also अब यही चीज़ आप अपनी फैमिली मेम्बर्स में भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद है say aloud add one more matching word in each pair one has been done for you okay ये आपके राइमिंग वर्ड्स हैं। यहाँ पे आपने राइमिंग वर्ड कुछ भी लिखना है, जैसे log frog dog shark work clerk wind vain den and gain preferring hearing and tearing यहाँ पे आपने अपने राइमिंग वर्ड लिखने हैं। Heap keep weep sleep past last fast way say clay and what kind of words are they these are the rhyming words यहाँ पे पूछा गया ये वर्ड्स कैसे हैं तो आपने बोलना राइमिंग वर्ड उसके बाद।